चलिए आपको सीधे लिए चलते हैं स्वास्थ मंत्राले के मापदन के अनुसार देश में सभी जिलों को रेड, ग्रीन और और औरेंज जोन के रूप में चिनहित किया गया है जोन के अनुसार लॉकडाउन के नियमों में छूट प्रदान की गई है जिलों का वर्गी करण, स्वास्थ मंत्राले, राजियों और केंदर शासित प्रदेशों के साथ हर सप्ता या आवशकता अनुसार उससे पहले साज़ा करेगी नई दिशा निर्देशों में जोन वाईस कुछ प्रतिबंध हैं तो रियायते भी दी गई हैं जहां प्रतिबंध करोना संक्रमन को विफल करने के लिए अती आवशक हैं, वहीं व्यापक समीक्षा के बाद लॉकडाउन में दी गई धील, देश की अर्थ विवस्था को कारयात्मत बनाने, वानेज्जे कतिविद्यों में तेजी लाने और कामगारों को रोजगार उप रेल और मेट्रो यात्रा तथा सड़क द्वारा अंतर राजिय यात्रा पर रोक रहेगी, हलाकि मेडिकल, सुरक्षा और ग्रिहम अंतराले द्वारा स्वीकरत उतेशों के लिए इस प्रतिबंध में छूट होगी, विद्याले, महा विद्याले, अन्य शैक्षनिक तथा प विद्य सेवाएं जैसे होटेल, रेस्टरों, तथा सिनमा घर, मॉल्स, जिम, खेल परिसर, बार, ओडिटोरियम और ऐसे सभी संस्थान बंद रहेंगे, समाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक और अन्य प्रकार की सभाओं के आयोजन पर रोक रहेगी, सभी धार्मिक स्थल, पूजास्थल, धार्मिक समागम, जनता के लिए बंद रहेंगे, सभी गैर आवश्यक गतिविध्यों के लिए, लोगों की आवाजाही पर शाम साथ बजे से सुबे साथ बजे तक सकती से प्रतिबंद रहेगा, 65 वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्तियों, बिमार लोगों, गर्भवती महिलाओं और 10 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को आवश्यक जरूरतों और स्वास थे उद्देश्यों को छोड़ कर घर से बाहर निकलना वर्जित है, रेड जोन और औरेंज जोन में कुछ प्रतिबंद है, पर छूट भी है, रेड और औरेंज जोन में जो कंटेनमेंट जोन हैं, उनकी समवेदन शीरता को देखते हुए, उसमें स्ट्रिक्ट पेरिमीटर कंट्रोल होगा, यानि आपात कालीन चिकित्सा सुविधा और के अनुमती नहीं है, कंटेनमेंट जोन के बाहर, रेड जोन में, देश भर में प्रतिबंधित गतिविध्यों के अलावा, कुछ अन्य आक्टिविटिस पर भी रोख होगी, साइकल रिक्षा, आटो रिक्षा, टाक्सी और काब अग्रिगेटर्स के परचालन पर रोगी, बसों की इंटर और इंटरा डिस्ट्रिक्ट आवाजाही के अनुमती नहीं होगी, नाई की दुकाने, स्पा और सैलून बंद रहेंगे, मौल्स तो बंद ही रहेंगे, पर शहरी शेत्रों में मारकेट्स और मारकेट कॉम्पलेक्स में गैर जरूरी समानों की दुकानों की है, हलाकि जरूरी समान वाली दुकानों के लिए कोई प्रतिबन नहीं है, स्टैंड अलोन शॉप्स, नेबर होड यानि कॉलिनी के दुकान और आवासिय परिसर के भीतर जो दुकाने हैं, वे हर तरह का समान बेच सकती है, ग्रामीन शेत्र में मौल को छोड़, हर तरह के द जावसायक और नेजी प्रतिष्ठानों के अनुमती दी गई है, अनुमती प्राब्ध गतिविध्यों के लिए लोगों एवं वाहनों की आवजाई हो सकेगी, फॉर वीलर्स में चालक के अलावा अधिक्तम दो लोग बैठ सकते हैं, और टू वीलर्स में पिलियन राइडर यानि पीछे की सीट पर सवारी के अनुमती नहीं है, रेड जोन के ग्रामीन शेत्रों में सभी ओधियों के अनुमती है, परंतो शेहरी शेत्र में कुछ प्रतिबंद है, इन सिटू कंस्ट्रक्शन यानि मजदूर जहां साइट पर रहते हैं और रिन्यूबल एनरजी प्र प्रतिबंधित गत्यविध्यों के अलावा बसों की इंटर और इंटर डिस्टलि आवाजाही भी प्रतिबंदित है, तथा टाक्सी और काब अग्रेगेटर्ज को केवल एक ड्राइवर और दो यात्रियों के साथ आवाजाही के अनुमती है, फॉर वीलर्स में चालक के अल हालांकि बसों का परिचालन अधिक्तम 50 प्रतिशत बैठने की शम्ता के साथ किया जा सकेगा और बस डिपो भी अपना अपनी 50 प्रतिशत शम्ता के साथ ही संचालन कर सकती हैं मैं आपके माध्यम से एक बार फिर लोग हिंट में लॉकडाउन को सफल बनाने के लिए और कोविड-19 की चेन तोड़ने के लिए सभी जो हमारे राश्रिय निर्देश है उनका सारवजनिक स्थानों पर और कार्य स्थलों पर अनुपालन करने का अनरोध करती हूं अब तक टोटल 11,706 लोग क्योर हो चुके हैं और अगर हम पिछले 24 गंटे में देखें तो 1,074 पीपल है बिन क्योर्ट इस सचे पॉजिटी नूबर इन तरम्स अ क्योर्ट पेशें नोटे तिल देट और इसके साथ ही हमारा रिकवरी डीट अब देखें तो हैं बढ़कर 27.52 परसंट हो चुका है पिछले 24 गंटे में भारत में अगर कोविड-19 के कंफरम केसी की संख्या देखें तो 2,553 केसे बड़े हैं जिसके कारण की कुल कंफरम संख्या अब 42,533 हो चुकी है टोटल एक्टिव केसे अंडर मेडिकल सुपरविजन की संख्या 29,453 है अगर ह हम सभी अपने क्लो़ केसे को डेटा के बेसेज पर अनालिसिस करें और एक आउटकम रेशो कैल्क्लե՟ करें आउटकम रेशो मींस कि जो हमारे केसे क्लो़ हो चुके हैं उनका आउटकम यानी कि क्या वो रिकावर हुए हैं या डैथ रिपोर्ट हुई है उसके टरंस में की गई थी और उसके comparison में अगर हम आज कर डेटा देखे तो पाते हैं कि हमारे outcome ratio बढ़ कर 90 to 20 नोट की गई है जो कि 17 तेपरिल के डेटा से improvement के रूप में हम देख सकते हैं यह वैसे तो जैसे हम हमेशा बात करते हैं कि देश के लिए हर एक death concern का विशे है इसलिए जरूरी है कि हम कोविट के treatment की deeper understanding develop करें focus करें कि हम अपने इस outcome को और बहतर कैसे बना सकते हैं आज जैसे कि lockdown हमारे देश के कुछ हिसों में staggered manner में ease हो रहा है तब हमारे लिए जरूरी है कि हम ये ensure करें कि rigorous containment measures वहाँ लिए जा जाएं पर की case पाए गए हैं हम ये ensure करें कि जितने भी हमारे case हैं उसका effective clinical management हो और साथ ही हम infection prevention और control पर भी अपना focus रखें ऐसे pandemics में इससे पहले भी historically यह note किया गया है कि अगर social distancing का relaxation यानि कि जब हम social mobility allow करते हैं उस समय पर सही डंग से पालन ना हो और restriction को सही डंग से इस्तेमाल ना किया जाए तो suddenly disease transmission rate फिर से increase हो सकता है इसलिए lockdown के benefits को बनाए रखने के लिए हमें सब को मिलकर यह ensure करना होगा कि हम सब अपनी social responsibility को समझें और lockdown ease होने के समय पर भी सभी protocols और guidelines का diligently पालन करें there is a very fine line complacent होगे तो फिर से cases की संख्या बढ़ सकती है दूसरी और जिन जिले में cases अभी तक report नहीं हुए है वहाँ पर अगर case आएंगे तो वहाँ पर फिर से restriction लागू की जा सकती है हम एक नए normal में transition कर रहे हैं जरूरत है कि हम सब लोग साफधान रहें, सजग रहें और सतरक रहकर COVID-19 से निमटने के अपनी तैयारी को इसी speed और momentum के साथ बढ़ाते रहें हमें public spaces में compulsorily face mask या covers को यूज़ करना है even outside containment zone में भी हमें सभी preventive measures और सरकार द्वारत गिये गए दिशाने देश का पालन करना है essential items को भी खरीदते समय या common areas में किसी से meeting करते समय भी जो relaxation वाले area हैं, वहाँ पर भी हम भीड भार से बचें latest physical distancing measures का पालन करें hand hygiene, environmental hygiene और respiratory hygiene जैसे preventive measures को हमें diligently follow करने की जरूरत है जैसे कि मानने प्रदान मंत्री जी ने कहा है कि जरूरत है कि जान भी है जहान भी है और उसको सुनिश्चित करने के लिए आज जब हम lockdown को थोड़ा relax कर रहे हैं तो जरूरत है कि हम सब लोग मिलकर इस दिशा में प्रेद्न करें कि हम lockdown ease करने के समय पर भी अपनी social responsibility को समझते हुए इस तरह से ensure करें कि cases की संख्या ना बढ़े प्लीज help us to help you धन्यवाद friends आज हमारे साथ है chairman empowered group six तो मैं request करूँगा sir से के वो आपको अपने empowered group के बारे में वरीव करें sir मैं empowered group 6 जो की civil society organizations, NGOs, सारे development partners, industries, international organizations से deal करता रहा है मैं उसका chairman हूँ और इस group ने जो जो काम किया है इसके बारे में मैं एक लिखित press release दे रहा हूँ पर मैं ये बताना चाहूँगा कि impart group 6 का जो सबसे महत्वपूर्ण काम रहा है कि इन्होंने इसने जो हमारे NGO दरपन में 92,000 civil society organizations और NGO रेजिस्टरेट थे वो पहली बार भारत में इन सब को लेकर यहां पर स्वास्त मंत्राले की तरफ से जो guidelines हैं वो यहां पर बताई जा रही थी कि इस guideline में आपको किन किन नियमों का पालन करना है जेला है